गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome back. आपने कहानी का पहला भाग सुना। मुझे उम्मीद है यह कहानी आपको बहुत अच्छी लगी होगी और अब आप आगे सोच रहे होंगे कि कहानी में क्या होता है। देखा आपने दो मित्र कैसे अपनी मित्रता को निभाते हैं और एक मित्र अपनी जान तक देने को तैयार हो जाता है। मित्रता होती ही ऐसी है जिसमें एक दूसरे के लिए निस्वार्थ भाव से त्याग करने के लिए तैयार होना पड़ता है। अब मैं आपको कहानी का शेष भाग सुनाऊंगी कि इसमें आगे क्या होता है। आप बड़े ध्यान से सुनना। देखा आपने कैसे डामन अपनी मित्र की जगह जेल में कैद होके सजा काट रहा था और उधर पिथियस सोच रहा था, हाय अगर मैं समय पर ना पहुंच सका तो मेरे प्यारे मित्र डामन को फांसी हो जाएगी। फांसी का समय आ गया। डामन को फांसी के तख्ते पर चढ़ा दिया गया। डामन प्रसन्न था क्योंकि वह अपने दोस्त की जगह कुर्बान होने जा रहा था। लोग कहने लगे, पिथियस ने मित्र को धोखा देकर अच्छा नहीं किया। डामन ने चिल्लाकर कहा, ऐसा मत कहो, पिथियस सच्चा मित्र है, वह किसी कारणवश नहीं पहुंच पाया होगा। फिर उसने जल्लाद से कहा, भाई समय हो गया, तुम देर क्यों कर रहे हो? इतने में दूर से आवाज़ आई, ठहरो ठहरो, मैं पिथियस हूँ, फांसी की सज़ा मुझे हुई है। देखते ही देखते पिथियस घोड़ा दौड़ाता वहाँ आ पहुँचा। उसने झट से कूदकर फांसी के फंदे को अलग कर दिया। उसने डामन को गले से लगा लिया। दोनों की आंखों से आंसू बहने लगे। अब पिथियस ने वह फंदा अपने गले में डाल लिया। राजा चिल्लाया, रुको रुको, मेरे पास आओ, मैं ऐसे मित्रों की जोड़ी को तोड़ना नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ कि आप मुझे भी अपना मित्र बना लें। मुझे आप जैसे मित्रों की बहुत आवश्यकता है। राजा की आंखों से आंसू बह रहे थे। देखा आपने मित्रता कितनी अच्छी चीज़ होती है कि जिसने दुष्ट राजा को भी इतना अच्छा बना दिया कि वो उन्हें उसने उन दोनों को माफ़ कर दिया और उन्हें अपना दोस्त बना लिया। और आप भी सोचो कि आप किसके साथ खेलना पसंद करोगे या अपने प्रिय मित्र का नाम बताओ कि वह आपको अच्छा क्यों लगता है। सोचो और इस कहानी को आनंद के साथ सुनते रहो। धन्यवाद।